Class th, good morning. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 16 और चैप्टर 16 जो है वह है हमारा clean safe water. ठीक है, शुद्ध, साफ और सुरक्षित जल। Now that we have studied about the various sources of water, we have need to understand the importance of clean water and the causes of water pollution. इसका मतलब यह है कि हम लोगों ने विभिन्न प्रकार के जल के स्रोत के बारे में पढ़ा कि हमें जो जल प्राप्त होता है उसके कौन-कौन से स्रोत हैं। ठीक है, अब हमें यह समझना आवश्यक है कि जो साफ या शुद्ध जल है उसका क्या महत्व है और जो जल प्रदूषण होता है, ठीक है, उसके कौन-कौन से कारण हैं। बात समझ में आई? एक तो शुद्ध जल का क्या महत्व है और जो वाटर पोल्यूशन होता है अर्थात जो जल प्रदूषित होता है उसके कौन-कौन से कारक है। ठीक है, have you noticed the water purifying gadget in your kitchen? क्या कभी आपने देखा है कि आपके घर में पानी को शुद्ध करने की एक मशीन होती है? ठीक है, have has your mother scolded you for drinking the water by directly filling the glass from the tap? इसका मतलब यह है कि आपकी मदर ने भी मना किया होगा कि जो नल का पानी है वो डायरेक्ट नहीं पीना है। ठीक है, तो आपकी मदर क्या बोलती है कि आपका जो नल का पानी है डायरेक्ट जो आता है वो ग्लास से भरकर डायरेक्ट नहीं पीना है, आपको केवल क्या करना है, जो प्यूरीफायर जो लगा हुआ है किचन के अंदर उसका पानी हमें पीना है। तो इसके पीछे कारण क्या है, हम डायरेक्ट टैप का पानी क्यों नहीं पीते हैं, नल का पानी? ठीक है, हम उसी के बारे में इस लेसन में पढ़ेंगे कि क्या कारण है कि हम लोग सीधे नल का पानी नहीं पी सकते। ठीक है, water pollution. Water become polluted by the industrial, agriculture and domestic wastages discharged into the water body. इसका मतलब क्या है कि जो जल है वो प्रदूषित होता है। किसके कारण होता है कि जब हम उद्योग से निकला हुआ कचरा, ठीक है, एग्रीकल्चर में जो यूज़ करते हैं हम लोग पेस्टिसाइड्स, ठीक है, उसके कारण, और घरेलू जो भी आपके जो वेस्ट मटेरियल है, ठीक है, हम सीधे क्या कर देते हैं कि जो वाटर बॉडीज़ है उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसे प्रवाहित कर देते हैं। ठीक है, जिसके कारण क्या होता है कि जो पानी है वो धीरे-धीरे क्या होने लगता है, पॉल्यूट होने लगता है, अर्थात प्रदूषित होने लगता है।
The factories dump their chemical and other untreated wastage into the river. कि जो उद्योग है, बड़े-बड़े फैक्ट्रीज हैं, ये क्या करते हैं कि इन फैक्ट्रियों से निकले हुए जितने भी केमिकल हैं, ठीक है, उन्हें बिना किसी, इसका मतलब कि जो बेकार का जो कचरा है वो क्या करते हैं, हम रिवर के अंदर, नदियों के अंदर क्या करते हैं, सीधे प्रवाहित कर दिया जाता है, जिसके कारण जो नदी का जल है वो धीरे-धीरे क्या होने लगता है, प्रदूषित होने लगता है। ठीक है। Farmers use pesticides and other chemical fertilizers for keeping away the pests and to have a good harvest. इसका मतलब कि जो किसान है वह अपने खेत में कीड़े ना लगे, ठीक है, और अधिक से अधिक पैदावार हो, ठीक है, उसके लिए वो क्या यूज़ करता है, पेस्टिसाइड यूज़ करता है और साथ ही साथ ही में वो रासायनिक जो खाद है उसका उपयोग करता है, जिसके चलते जो अंडरग्राउंड वाटर है वो धीरे-धीरे क्या होने लगता है, प्रदूषित होने लगता है। ठीक है। Spilling oil from ships and tankers into the ocean makes it dirty and harms aquatic life. अब बड़े-बड़े शिप होते हैं जिसके माध्यम से क्या निकाला जाता है, तेल निकाला जाता है। अब इनसे यदि तेल का रिसाव धीरे-धीरे होता है तो ये जो तेल है वो कहाँ मिलता है, समुद्र में मिलने लगता है। जब ये समुद्र में पूरी तरह से तेल मिल जाता है तो जो भी जलीय जीवन है वो क्या होता है, उससे प्रभावित होता है। क्यों? क्योंकि उस क्षेत्र का जो जल है वो धीरे-धीरे क्या हो जाता है, प्रदूषित होने लगता है। ठीक है। Several other activities like immersing the idols of deities into water, throwing ashes of dead bodies, washing clothes and bathing animals pollute water. ठीक है, इसका मतलब क्या होता है कि जो देवी देवताओं की जो मूर्ति है उसे जल में विसर्जित करना, ठीक है, साथ में जो मृत शरीर है, डेड बॉडीज है, उसे पानी में बहाना, कपड़े धोना, नहाना, ठीक है, और जो जलीय स्रोत है उसमें जो एनिमल्स को हम लोग नहलाते हैं, धुलाते हैं, ठीक है, उससे भी धीरे-धीरे जल क्या होता है, प्रदूषित होने लगता है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि हम लोगों ने क्या पढ़ा कि जो जल है वो किन कारणों से प्रदूषित होता है। एक तो जो आपकी इंडस्ट्रीज़ हैं, जो फैक्ट्रीज़ है, उसका जो केमिकल है, ठीक है, वो पानी में बहाने से और किसानों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले पेस्टिसाइड्स और केमिकल फर्टिलाइज़र, ठीक है, उसके कारण आपका जो भूमिगत जल है वो भी क्या हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है। साथ ही साथ में कि जो बड़े-बड़े जो शिप होते हैं जिससे तेल निकाला जाता है, उस तेल के रिसाव के कारण जो समुद्र है उसका जल भी क्या होता है, धीरे-धीरे गंदा हो जाता है, ठीक है, प्रदूषित हो जाता है, जिससे जो जल जलीय जीव है वो क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं। साथ ही साथ में, ठीक है, विभिन्न देवी देवताओं की मूर्तियों के विसर्जन करने से, ठीक है, और मृत शरीर को पानी में बहाने से, नदी के किनारे कपड़े धोने से, जानवरों को नदी में नहलाने से आदि इन क्रियाओं से भी जल क्या होता है, प्रदूषित होता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो कि जो आपके घर से निकले हुए जो वेस्टेज है, जो इंडस्ट्रीज जो वेस्टेज है, वो सब नदी में क्या हो रहा है, प्रवाहित किए जा रहा है, ठीक है, बहाया जा रहा है, जिसके कारण नदी का जो जल है वो धीरे-धीरे क्या हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है। ठीक है, इसी प्रकार देखो यहाँ पर नदी के किनारे कपड़े धोए जा रहे हैं। ठीक है, अब हम लोग कपड़े में, कपड़े धोने में किसका यूज़ करते हैं, डिटर्जेंट का यूज़ करते हैं। अब ये जो डिटर्जेंट है वो धीरे-धीरे नदी के पानी में मिलने लगता है, ठीक है, जिसके कारण जल क्या हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है। All these activities must be controlled as supply of fresh water is limited. अब ये जितने भी क्रियाकलाप है उस पर हमें क्या लगानी चाहिए, रोक लगानी चाहिए, क्योंकि यदि हम ऐसा नहीं करेंगे तो जल जो है, जो हमारे पीने योग्य पानी है, जो शुद्ध जल है, वो धीरे-धीरे क्या हो जाएगा, प्रदूषित हो जाएगा। क्योंकि पीने योग्य जो फ्रेश वाटर है उसकी मात्रा हमारे धरातल पर काफ़ी कम है, तो धीरे-धीरे जो शुद्ध जल की जो क्वालिटी है वो क्या हो जाएगी, घटती चली जाएगी। ठीक है, जिससे जल जो है वो क्या हो जाएगा, अशुद्ध हो जाएगा और पीने योग्य पानी हमें नहीं मिलेगा। Third, effects of water pollution, कि जब जल प्रदूषित हो जाता है और उस प्रदूषित जल का यदि हम प्रयोग करते हैं तो उससे क्या प्रभाव पड़ता है। ठीक है, Sev-, several harmful effects are caused by pollution of water, here are some of them. कि जब जल प्रदूषित हो जाता है तो विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ क्या होती है, पैदा होती है। ठीक है, जिसमें से कुछ यहाँ पर है। Pollution of water causes water borne diseases like diarrhoea, jaundice, dysentery. It can also causes skin diseases.
ठीक है, जो प्रदूषित जल है इससे जल से संबंधित बीमारियाँ होती है, जैसे डायरिया है, जॉन्डिस है, डिसेंट्री है, ठीक है, और साथ ही साथ में चर्म रोग भी जो है वो इस जल प्रदूषण के कारण ही होता है। Mosquitoes breed on dirty water and causes like dengue, malaria and chikungunya. अब देखो कि जो गंदा पानी होता है वो एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पर मच्छर जो हैं, ठीक है, वो पैदा होते हैं। ठीक है, अब जब मच्छर अधिक मात्रा में पैदा होंगे तो इससे कौन सी बीमारियाँ होंगी? डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया जैसी जो खतरनाक बीमारियाँ हैं वो ये पैदा होगी। ठीक है, many fish and other aquatic animals die due to poisonous substances that are discharged into the water. इसका मतलब क्या है कि बहुत सी मछलियाँ और जो अन्य जलीय जीव हैं वो इस प्रदूषित जल के कारण क्या होते हैं, वो मर जाते हैं। ठीक है, क्योंकि हम क्या करते हैं कि जितना भी कचरा है, चाहे वो फैक्ट्रियों से निकला हुआ हो, चाहे घर से निकला हो, ठीक है, इन सबको हम लोग क्या करते हैं, सीधे पानी में बहा देते हैं, जिससे जल क्या होता है, प्रदूषित हो जाता है। ठीक है, और मछलियाँ और जो अन्य जलीय जीव हैं वो उस प्रदूषित जल के कारण क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। Crops can be destroyed if irrigated with the polluted water. देखो, यदि प्रदूषित जल से यदि हम लोग फसलों की सिंचाई करेंगे तो वो फसल भी क्या हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी। ठीक है, soil also become infertile in the account. और साथ ही साथ में जो मिट्टी है उसकी उत्पादन क्षमता भी जो है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, अगर मिट्टी की उत्पादन क्षमता कम हो जाएगी तो उत्पादन जो है फसलों का वो भी क्या हो जाएगा, काफ़ी कम हो जाएगा। ठीक, अब देखो नेक्स्ट क्या है, protecting water bodies. We must try to practice this ways to protect water. कि हम कुछ तरीके अपनाकर इस जलीय संसाधन को हम क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। अब देखो नंबर पॉइंट क्या है, avoid throwing wastage into water bodies. कि जो भी कचरा है उस कचरे को हमें जलीय जो स्रोत है उसमें नहीं फेंकना चाहिए। ठीक है, Wastage from factories must be treated before being discharged into the rivers and lakes. इसका मतलब ये है कि जो उद्योग से निकला हुआ जो कचरा है, ठीक है, उसका हमें क्या करना चाहिए, उसको ट्रीट करना चाहिए, ठीक है, किससे पहले, नदी या फिर झील में बहाने से पहले, ठीक है। Pipeline of drinking water and sewage must be at distance from each other to avoid any leakage of dirty water into drinking water. देखो इसका मतलब ये है कि जो पाइपलाइन के माध्यम से जो पीने का पानी हमारे घर तक आता है और जो सीवेज है, ठीक है, नाली, जिससे हमारा जो घर का जो कचरा है, जो पानी है, वो नदी नालों में जाता है, इसकी जो डिस्टेंस, जो दूरी है दोनों की, वो काफ़ी दूर दूर होनी चाहिए, यानी कि पास पास दोनों पाइपलाइन हो जाए, ठीक है, सीवेज की और ड्रिंकिंग वाटर की पाइपलाइन दोनों पास पास नहीं होनी चाहिए, इसकी कुछ दूरी पर होनी चाहिए, क्योंकि सीवेज जो है, ठीक है, यदि वो लीक कर जाएगा तो उसका जो गंदा पानी है वो पीने योग्य जो साफ पानी है उसके अंदर मिल जाएगा, जिससे पीने योग्य पानी क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, ठीक है। फिर देखो, बाथिंग, यूरिनेटिंग और defecating near water bodies should be banned. इसका मतलब जो भी आपका जलीय स्रोत है, चाहे वो नदी हो, तालाब हो, उसके किनारे नहाना, ठीक है, और मलमूत्र करना आदि पर क्या होनी चाहिए, पूर्ण रूप से प्रतिबंध होना चाहिए, ठीक है। Over use of fertiliser and pesticide should be avoided. इसका मतलब क्या है कि कृषिगत भूमि पर अत्यधिक मात्रा में जो हम रासायनिक खाद और जो हम कीटनाशक दवाइयों का उपयोग करते हैं, ठीक है, उसका उपयोग अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है, an awareness should be created among the people about ill effect of pollution, ठीक है। इसका मतलब ये है कि लोगों को क्या करना चाहिए, जागरूक करना चाहिए कि जो जल प्रदूषित हो जाता है, ठीक है, उसका उपयोग करने से कौन-कौन सी बीमारियां उत्पन्न होती है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट जो टॉपिक है वाटेबल, सॉरी पोर्टेबल वाटर, यह हम करेंगे कल, पोर्टेबल वाटर। ओके स्टूडेंट्स, जब तक आप यहाँ तक की रीडिंग लगाएंगे।